नमस्कार दोस्तों, सवाल है कि हम सदियों तक क्यों हारते रहे? इतने ब्रामःड, पूजापाट, भजन किर्तन के बावजूद हम हजारों सालों तक गुलाम क्यों रहे? इतने अत्याचार, इतने लूट की पूरा इतिहास लहुलुहान है और मुठी भर विदेशी हमलावरों ने हमारे देश को लूटा क्या उस समय देवी देवता, इस्वर भगवान कोई काम नहीं कर रहा था? ब्रामुडों का पूजा पाठ है कि कोई असर नहीं कर रहा था? आईए समझते हैं इसकी जड़ को दोस्तों, चुकि ये मुद्दा बहुत बड़ा है, इसकी बारिकियों को समझने के लिए एक वीडियो, दो वीडियो, चार वीडियो, च्छे वीडियो तक बन सकता है तो हर एक वीडियो को एक एक करके आप देखते जाएं, तम समझ जाएं, पाएंगे कि एपने हारों की दास्तान क्या है? दोस्तों, भारत में पुरू, चंद्रगुप्त मौर्य, शमुंद्रगुप्त, बिक्रमा देत्य, इसकंद्रगुप्त, राणा सांगा, सिवाजी महराज आज दी बहुत से सूर्वीर हुए हैं हमारे देश का इतिहास बहुत पुराना है साथियों फिर भी हम धाई से तीन हजार साल पहले के ग्यात इतिहास को देखते हैं तो बहुत बड़ा प्रस्चिन सामने आकर उपस्तित हो जाता है क्योंकि इतने सूर्वियों और इतने लंबे इतिहास के बावजूद हमारा इतिहास बराबर मूझ खाने मातर का इतिहास प्रगुह पराजय की एक लंबी दास्तान के अलावा पुछ है ही नहीं यहां कथन यद्यपिक कडवी है दोस्तों तथा पी सत्य है और कहा जाता है कि सत्य हमेशा कडवा होता है इस कडवाहत को थोड़ा पीजिए फिर आपको पता चलेगा इतिहास की सच्चाई हम यहां भारत के धाई से 3000 साल पुराने इतिहास का सिंहा उलोकन ही कर सकते हैं उसकी की विश्तित चर्चा नहीं इसापूर्व पांचवी सताब्दी से भारत के विभिन भागों पर विदेशियों के हमले और उनके कबजों के इतिहास में गवाही मिलती है साथियों दर्यास ने 521 से 486 इसापूर्व में पस्चिम पंजाब और सिंध के उपजाव प्रदेश सापूर्व अपने इरानी समराज्य में सम्लिभ कर लिए थे क्योकि भारत के छोटे छोटे राज्य आपसी लराई झगڑों में उलजे हुए थे भारत के गड़ तंत्र और राज तंत्र विस्तार में बहुत बड़े थे भिर भी वे संगर्थन के अभाव के कारण मुह ता पी नगर राज विस्तार की द्रिष्टी से भारतिय से बहुत छोटे थे उनके अपराजय होने का कारण यह था कि उनमें संगठन था उनमें एकता थी उनमें द्वेश का अभाव था इसलिए वो हमेशा से जीत रहे थे दोस्तों इस हार की जो न्यू पड़ती है वो इतिहास में दिखाई देता है सिकंदर के आक्रमण से भारत के इतिहास में 327 इसा पुरुव बहुत महतपूर वर्स रहा है इस वर्स भारत पर सिकंदर ने आक्रमण किया था यह हमला कही द्रिष्टियों से महतपूर है साथियों और बाद में भारती पराजयों के बीज काफी मात् घटना के विवीद आयामों में दिखाई पड़ती है जब सिकंदर ने हमला किया तब खुद भारत के हिंदू राजाओं ने ही अपने देश का बेड़ा गरक करवाने के लिए उसकी मदद की थी तो सिकंदर अभी सुगण में ही था कि तक्षसिला के राजा आंभी ने उसके पास दूद भेजे उसके आगे समर्पन किया और उसकी सेनाय सिकंदर के पक्ष में लड़ने लगी एक अन्य राजा ससी गुप्त ने सिकंदर से लड़ाई की लेकिन जब वह हार गया उसने भी निर्विकार भाव से सिकंदर के सहायक के तौर पर लड़ना शुरू कर दिया सिकंदर का फिर पोरस के साथ मुकाबला हुआ पोरस यानि पुरू के भारी भारी रत बरसात के कारण कीचड में धस्ते हुए बहुत धीमी गती से चलते थे उसके तीर बहुत लंबे थे और उसका निशाना लगाना बहुत कष्टकर और असुविधा जनक था धनुस को प् उदर सिकंदर के घुर्षवाड बड़ी फूरती से दाएं-बाएं होकर हमला करते थे उन्होंने पुरू के हाथियों की आँठे छेद डाली और उनकी सून भी काट दी बेदना से चिहाडते हुए हाथियों ने पुरू की सेना को पूरी तरह से राउंड डाली इसी से मान मर्दन करने वाला बताया जाता है। लेकिन इतिहास बताता है सांतियों कि जब सिकंदर ने उसे कैद से छोड़ कर उसका राज उसे लोटा दिया, तो वह सिकंदर के पक्च में लड़ने लगा। जब सिकंदर आगे बढ़ा तो उसे कठ नामक राष्ट से लोहा लेना पड़ा। कठ जी जान से लड़े, सिकंदर के लिए उन्हें जीतना असंभव हो गया था। लेकिन तभी महान देशभक्त पुरू की सेना पहुँची और काठों को मोखी खानी पड़ी। जब सिकंदर और आगे बढ़ा, तब मालों और चुद्रकों ने सयुक्त रूप से उसे लोहा लेने की सोची, सिकंदर ने भाप ली और दोनों से नाओं को मिलने से पहले ही मालों पर धावा बोल दिया। नाजुक हालत देखकर उधर चुद्रकों ने बहुमुल्ले भेटों के साथ सिकंदर की सेवा में दूत भेज कर आत्मसमरपड कर दिया। सिकंदर वापस चला गया, भारती इस आक्रमण को सिग्रही भूल गये। पुराणों और साहित्य में कहीं भी उसका उलेक नहीं मिलता है। लेकिन एक बात इसके प्रेडाम स्वरूप यह हुई कि छोटे छोटे असंगठित राज्यों को चांडक और चंद्रगुप्त मौरे ने संगठित करके विसाल सामराज्य बनाया, जिसके फल स्वरूप असोग की मृत्यू तक भारत पर कोई भी विद्रेशी हमला नहीं हो स दोस्तों भारत के इतिहास में सायद यही निरापद काल था, असोग के मरते ही सामराज्य बिखर गया, पामीर और कंबोज ग्रिकों ने हडप लिये, उस समय नर्बदा के दच्छिण में आंध्र सातवाहनों का विश्वित सामराज्य था, पुर्व में समुन्द्र तक ब् मध्यवर्ती भारत मौर्यों के अधिकार में था, जो जैन और बौध थे, इस जैन बौध और ब्रामण के संगर्स ने हालत को और भी नाजुक बना दिया, सालिस उक मौर एक कटर जैन था, उसने अपने समाज में धर्म के नाम पर सायद औरंग जेब से भी ज़्यादा कतल त्राहिमाम कर उठी, इस हालत में ग्रीक के देमेत्रियस ने भारत पर हमला कर दिया, सालिस सुक की प्रजा ने जो उसके धर्मांद सासक के कारण असहायव हो चुकी थी, देमेत्रियस का स्वागत किया और उसे धम मित कहकर संबोधित किया, गर्गी सहिता के युग पुरा अंदर मथुरा और साकेद को जीतते हुए पाटली पुत्र पहुंच गया, उधर देमेत्रियस चित्तोर जीतता हुआ, मगत की राजधानी में प्रविष्ठ हुआ, चंडक और चंद्रगुप्त के सामराज के केंदर पाटली पुत्र तक यमन घुसते चले गए, लेकिन न आथी गुफा विलेक में अपने डिंग मारी और लिखवाया कि देमेत्रियस उसके डर से भाग गया था, लेकिन देमेत्रियस फिर जल्दी ही वापस लोटा और उसने पेसावर, तक्षसिला तथा सलाय कोट में अपने यवन राजध को खड़ा किया, मौर्य सामराज के पत समराट ब्रिहदरत के ब्रामहड सेनापती, पुस्यमित्र सुंग ने समराट का कतल करके मगत की गद्धी पर बैटकर ब्रामहड वीधी विधान फिर से प्रचलित किये, कहा जाता है कि मनुस्मिती उसी समय लिखी गई थी, इसकी वज़े से बौधिश्ट लोग इसके समरा राज को नश्ट करने पर उतारू हो गए, देमत्रियस के सेनापती और उसका दमाद मिनांदर उन दिनों सलाय कोट में राज करता था, उसने हालही में बौध दार्चनिक नाग सेन से प्रभावित होकर बौध धर्म अपनाया था, बौधों ने उसे पुस्यमित्र सुंग क कि ब्रामण समराज पर आक्रमण करने के लिए उक्साया और वह आक्रमण किया भी लेकिन लड़ते लड़ते मारा गया, उधर पुस्यमित्र सुंग बहुधों से और भी ज्यादा खपा हो गया, और और भी कतले आम सुरू कर दिया, पाटली पुत्र से लेकर जालंधर तक स उस्यमित्र सुंग के पौत्र बसू मित्र ने सिंदू के उस पार भगा दिया, एक तरह से ग्रीक भारत से भगा दिये गए, जो सुंगों की एक सराहनी और महत्वपुड उपलग दी थी, लेकिन बाद में वह अति बिलासी होने के कारण नश्ट हो गए, उनका अंतिम समरा देव होती था, उसे उसके मंत्री ने समराट के दासी पुत्री द्वारा मरवा कर सुंग सिंहासन पर अधिकार कर लिया, तो बिलासिता में सुंग परिवार ने अपना राज्य खतम कर लिया, दोस्तों इतिहास का पन्ना यहीं तक, अगले वीडियो में हम और भी आगे चर बर्चसों के कारण नश्ट होते हैं, दोस्तों वीडियो कैसा लगा, कमेंट्स करके बताएं, अच्छा लगे तो लाइक करें, सेर करें, और चैनल पर नए हो तो सस्क्राइब करने, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद,